नमस्कार, बहुत स्वागत आप सभी का। Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूं कीर्ति दीक्षित। Bhopal Gas त्रासदी जिसे पूरे 40 साल बीत चुके हैं और अब इसी त्रासदी के कचरे को जलाने की बात कही जा रही है। दरअसल मध्य प्रदेश सरकार यूनियन कार्बाइड फैक्ट्री में 350 मीट्रिक टन जहरीले कचरे का निपटान शुरू करने जा रही है। कचरे का निपटान आपको सुनने में अच्छा लग सकता है, लेकिन इस पूरे प्रोसेस पर सवाल खड़े हो गए। इसका निपटान इंदौर के पीथमपुर स्थित ट्रीटमेंट स्टोरेज डिस्पोजेबल फैसिलिटी में किया जाएगा, जिसको लेकर लोगों का मानना है कि इस कचरे के कारण इंदौर की फिजा में जहर घुल सकता है। Bhopal Gas त्रासदी से जितने कचरे का निपटान किया जाना है वो कुल कचरे का महज पांच फीसदी ही है। इसके अलावा अहम यह भी है कि 12 साल पहले जर्मनी की कंपनी ने इसी कचरे को निपटाने का खर्च महज 22 करोड़ बताया था। जर्मनी की कंपनी इसे भारत में नहीं बल्कि अपने मुल्क में खत्म करना चाहती थी, लेकिन तब सरकार ने ही इनकार कर दिया। अब इसी कचरे का निपटान राज्य में हो रहा है और लागत है 126 करोड़ रुपए और इसके खतरे को लेकर अब कई सवाल भी खड़े होने लगे हैं। और तो और लापरवाही की कई ऐसी तस्वीरें सामने आई हैं जो आपको हैरान कर देंगी। रिपोर्ट देखिए।
आज से 40 साल पहले Bhopal में एक ऐसी त्रासदी हुई जिसने हजारों लोगों की जान ले ली। इस गैस त्रासदी के जख्म एक बार फिर हरे हो गए हैं जब सरकार की ओर से कचरे का निष्पादन करने का फैसला किया गया। लेकिन इस फैसले के साथ ही कई तरह के सवाल खड़े होने लगे हैं। आज Zee Madhya Pradesh आपको कुछ ऐसी एक्सक्लूसिव तस्वीरें दिखाने जा रहा है जो वाकई हैरान कर देने वाली हैं। उन तस्वीरों से पहले आपको बता दें कि केंद्र सरकार ने पीथमपुर स्थित कंपनी को 126 करोड़ का बजट दिया है और इसी बजट से अब 337 टन जहरीला कचरा जलाया जाएगा।
जानलेवा जहरीला कचरा अब निष्पादन किया जाएगा। 40 साल बाद राजधानी Bhopal में अब जहरीला कचरा खत्म करने की जो प्रोसेस है वो शुरू हो गई है। 126 करोड़ की लागत से ये जहरीला कचरा यूनियन कार्बाइड का खत्म किया जाएगा। ये तस्वीरें मैं आपको अंदर की दिखा रहा हूँ। यूनियन कार्बाइड यहाँ से जहाँ तक आप तस्वीरें देखेंगे, जहाँ तक नज़र पसारेंगे, ये यूनियन कार्बाइड राजधानी Bhopal की उस फैक्ट्री की मैं तस्वीरें दिखा रहा हूँ जिसने 40 साल पहले जहरीली गैस के रिसाव से हजारों लोगों की जान ले ली थी।
कचरा जलाने की प्रक्रिया इसी महीने से शुरू होने की संभावना जताई जा रही है। हालांकि कुल जहरीले कचरे का पाँच फीसदी है। ये कचरा बेहद खतरनाक है। यही कारण है कि यहाँ किसी को भी आने जाने की अनुमति नहीं है। लेकिन इस बीच एक ऐसी तस्वीर सामने आई जिसने सुरक्षा पर कई सवाल खड़े कर दिए, और वो है ये टूटी हुई दीवार। कंपनी के आसपास हुई बाउंड्री कई जगह से टूटी है। हैरानी की बात तो ये है कि बच्चे कंपनी के अंदर जाते भी हैं और रील्स भी बनाते हैं।
गैस रखी हुई है, डर नहीं लगता है?
नहीं।
क्यों?
कुछ है ही नहीं है सब।
कोई डर नहीं लगता?
नहीं, पूरी घूमी है।
अच्छा,
वीडियो वीडियो बनाने के लिए चले जाते हैं अंदर।
रील तो नहीं बनाते?
हाँ वही मतलब वीडियो वीडियो बनाने के लिए।
रील बनाने। अच्छा, जहरीली गैस है?
नहीं है।
अब नहीं है? है उनमें, अब मत जाइए।
नहीं है सर, हम तो जाते रहते हैं।
जाते रहते हो? अंदर वीडियो भी बनाए होंगे।
हाँ, इधर ही बनाई है बस बिल्डिंग पे।
एक तस्वीर आपने ये देखी तो वहीं एक दूसरी तस्वीर भी देख लीजिए, जहां कंपनी में जब हमारे संवाददाता ने जाने की कोशिश की तो कैसे उन्हें नियमों का हवाला देकर पल्ला झाड़ लिया गया।
यूनियन कार्बाइड के आप इंचार्ज हैं, फरीद नाम है आपका।
हाँ।
अच्छा, तो अंदर कैसे जाएंगे फिर?
यहाँ परमिशन बनती है, आपको कलेक्टर से परमिशन लेना पड़ेगी यार।
कलेक्ट्रेट से परमिशन। अच्छा अच्छा, ये भाई साहब ये पूछ रहा था मैं आपसे,
हाँ।
ये चौतरफा जो बाउंड्री टूटी है इसकी, बच्चे अंदर जा रहे हैं, रील बना रहे हैं,
हाँ। हाँ।
जहरीले कचरे तक पहुंच रहे हैं।
नहीं, परेशानी तो प्रैक्टिकली परेशानी तो है।
जी,
प्रैक्टिकली परेशानी तो है थोड़ी सी।
क्या परेशानी है?
प्रैक्टिकली परेशानी तो है।
प्रैक्टिकली परेशानी है, पर ऐसे में डर नहीं है कि बच्चे अंदर जा रहे हैं, हो सकता है फिर से गैस रिसाव ना हो जाए, फिर से कोई।
हाँ। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल डर है।
तो सुना आपने, यूनियन कार्बाइड के इंचार्ज ये तो मान रहे हैं कि सुरक्षा व्यवस्था में कमी है, लेकिन इसे कैसे दुरुस्त किया जाए वो शायद उन्हें मालूम नहीं। नियमों को सुनने के बाद जब हमने गार्ड साहब से जानने की कोशिश की कि आखिर कंपनी के अंदर कैसे जाया जाए, तो जरा उनका भी रवैया देख लीजिए।
तो भाग क्यों रहे हैं, बता दीजिए, जानकारी दे दीजिए।
हाँ तो हम बता दिया ना आपको।
हम्म, ये मैं चौतरफा देख रहा था, बाउंड्री टूटी हुई है, ये क्या बच्चे तो अंदर जा रहे हैं, कैसी सुरक्षा है?
हम्म। रुको रुको, हमें बात करना है।
हद है। यूनियन कार्बाइड, हजारों लोगों की जान चली गई, चौतरफा बाउंड्री टूट गई है, बच्चे अंदर जा रहे हैं, रील बना रहे हैं। एक गेट पर सिक्योरिटी गार्ड और पुलिसकर्मी बैठे हुए हैं, उसी में हालात ऐसे हैं कि पुलिसकर्मी सो रहे हैं और सिक्योरिटी गार्ड को कुछ अता पता नहीं, जिनसे बात कराई है वो मान रहे हैं इस बात को कि सुरक्षा चाक चौबंद होना चाहिए। बच्चे अंदर जाएंगे और वहां पर वो यदि रील और वीडियो बनाएंगे तो फिर से कोई बड़ा खतरा हो सकता है। क्या भोपाल बारूद पर बैठा हुआ है? सवाल ये खड़ा हो रहा है। चालीस साल बाद कवायद शुरू हुई है, लेकिन सुरक्षा में सैन खुलेआम नजर आ रही है। कैमरामैन अतुल जैन के साथ प्रमोद शर्मा, जी मीडिया, भोपाल।
तो ये हुई लापरवाही की बात। अब आपको सुनाते हैं उन पीड़ितों का दर्द जो आज भी बेबस और लाचार हैं। 126 करोड़ की लागत से कचरा तो हटाया जा रहा है, लेकिन इन पीड़ितों को एक रुपए की मदद तक नहीं दी गई है।
Bhopal Gas त्रासदी का कचरा इंदौर के पीथमपुर में जलाने की बात कही जा रही है। इसके बाद से ये सवाल खड़े हो रहे हैं कि क्या इस कचरे के कारण इंदौर में भी खतरा बढ़ सकता है। ऐसा इसलिए क्योंकि जिस गैस त्रासदी के कारण भोपाल में हाहाकार मच गया, क्या उसका कचरा किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचाएगा? इन सभी सवालों के बीच हमने उन पीड़ितों से भी बातचीत की जो आज भी इस गैस त्रासदी का दंश झेल रहे हैं। जब आप भी इनकी बातें सुनेंगे तो शायद आपकी भी आंखें नम हो जाएंगी।
अभी भी बीमार आता सब हो रहा है और उस वक्त तो बहुत ज्यादा होगा। हमारे घर से दो गए, सरकार ने कुछ नहीं दिया, खा गए।
कौन कौन चले गए थे?
एक हमारा पति, एक दुल्हन नई शादी करके लाए, बोल की बहू।
हम्म, बेटे की बहू।
तो सर वो तो कभी भी निकल, उसमें ज़मीन के अंदर है तो कभी भी निकल सकता है। और पहले भी इतना बड़ा हादसा हुआ, कितने लोग मरे हमारे घर में, हमारे दो भाई ख़त्म हुए थे जिस टाइम गैस निकली थी। वो मैं दो साल का था, मुझे भी गैस लगी थी।
दिक्कत होती है अभी?
दिक्कत होती है ना सर, तकलीफ होती है, कभी कभी तो सीने में भी दर्द होता है।
यूनियन कार्बाइड उस तरफ है और इस तरफ ये रहवासी हैं और इनका दर्द ये आप देखेंगे तो ये, आ, ये बूढ़ी अम्मा को आप देखेंगे, इनका सुहाग छिन गया और इनकी बहू चली गई। 40 साल बाद भी इनके जख्म गैस पीड़ितों के हरे हैं। जब याद आती है वो घटना तो रूह कांप जाती है गैस पीड़ितों की।
वहीं मामले में स्थानीय नशरीन भी बताती है कि कैसे आज भी लोग त्रासदी का दंश झेल रहे हैं, बच्चों की शादी नहीं हो रही और फैक्ट्री में सुरक्षा व्यवस्था केवल नाम मात्र की है।
स्थानीय लोगों को यह है कि यहाँ का पानी जहरीला है, यहाँ लोग बीमार पड़ रहे हैं, यहाँ विकलांगता ज़्यादा है। फैक्ट्री के जो पानी पिया है उसी चीज़ से ये नुकसान हो रहा है लोगों को और सरकार इस पर कुछ नहीं कर रही है। क्या सुरक्षा?
सुरक्षा है?
आप खुद देख रहे हैं क्या सुरक्षा है? गार्ड सिर्फ वहाँ दो बैठे हुए हैं, आजू बाजू से तो पूरा खुला हुआ है, कहीं से भी कोई भी आ जा सकता है, कोई भी चला जा सकता है। यहाँ चोरियाँ सबसे ज़्यादा होती हैं।
कंपनी के कचरे को जलाने के लिए पीथमपुर को चुना गया है। वहीं कचरा जलाने के दौरान पूरी सावधानी भी बरती जाएगी। अगर किसी भी प्रकार से गांव के आधा किलोमीटर की परिधि में किसी को भी संबंधित परेशानी होगी तो उसको जलाने से तुरंत रोक दिया जाएगा।
किलो प्रति घंटे के हिसाब से तीन तीस टन कचरे को जलाया जाना है और इस छह माह के समय में वो कचरा जब जलाया जाएगा तो स्क्रबर में लीचेट इकट्ठा होगा। अब ये देखना है कि वो लीचेट जो है एमईई में जब इवेपोरेट किया जाएगा तो उसका कोई दुष्प्रभाव तो नहीं होता। यदि किसी प्रकार की कोई तकलीफ आती है, खांसी, सर्दी, जुकाम, बुखार वगैरह भी होता है, तो निश्चित रूप से इस कचरे को जलाए जाने से रोकने हेतु हम लोग आंदोलन करेंगे।
तो सरकार की ओर से कचरा जलाने के लिए 126 करोड़ खर्च किए जा रहे हैं, लेकिन सवाल ये भी है कि इन पीड़ितों का क्या, जिनकी मदद के लिए कोई आगे नहीं आ रहा। Bureau report, Zee media.
और अब आपको बताते हैं यूनियन कार्बाइड को जलाने की कब कब कवायद की गई है। सबसे पहले साल 2012 में जर्मन कंपनी जीआईजेड ने इसकी पेशकश की थी। 346 एमटी यूनियन कार्बाइड कचरे को जलाने की पेशकश की गई। जर्मनी में जलाने के लिए 25 करोड़ रुपए की पेशकश की गई और 5 गुना रकम यानी 126 करोड़ रुपए खर्च करके अब इस कचरे को जलाया जाएगा। देश के दूसरे राज्यों ने भी मना कर दिया था। अब वहीं इस कचरे को लेकर के कई राज्य पहले मना कर चुके हैं। चलिए अब आपको बता देते हैं कि वो कौन-कौन से राज्य हैं। गुजरात सरकार ने 2007 में इनकार किया। महाराष्ट्र में नवंबर 2011 में नामंजूर कर दिया गया। नागपुर में डीआरडीओ ने प्रस्ताव दिया था, महाराष्ट्र सरकार ने इसे अस्वीकृत कर दिया। आंध्र प्रदेश सरकार ने भी अस्वीकार कर दिया। और अब आपको बताते हैं कि इस कार्बाइड के कचरे से कौन-कौन प्रभावित हो रहा है। 2004 से 2018 तक बयालीस बस्तियाँ, बयालीस बस्तियों के भूजल को जहरीला कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने प्रदूषण को स्वीकार किया और प्रभावित क्षेत्रों को साफ पानी देने का आदेश दिया गया। बीते पांच सालों में प्रदूषण उनतीस और बस्तियों में फैल चुका है। 2014 में संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम यूएनईपी ने जहरीले कचरे के आंकलन की पेशकश की थी, लेकिन सरकार ने इसे अनसुना कर दिया था। तो ये जो स्थितियां बनी हुई हैं, अब इस कचरे को जलाया जाएगा, वो कितना हानिकारक हो सकता है, ये भी समझने की हम कोशिश करेंगे। हमारे संवाददाता प्रमोद शर्मा भोपाल से जुड़ गए हैं। प्रमोद, छोटी मोटी रकम नहीं, 126 करोड़ रुपए और 126 करोड़ रुपए से उस कचरे को जलाया जाएगा जो और भी ज्यादा लोगों को परेशानी पहुंचा सकता है, प्रभावित कर सकता है, नुकसान पहुंचा सकता है।
बिल्कुल, देखिए जर्मन कंपनी जिस कचरे का निष्पादन में कुल लागत जो 22 से 26 करोड़ बता रही थी, अब 12 साल बाद बढ़कर ये कीमत 126 करोड़ हो गई है। तीन सौ सैंतीस जो जहर है उसको अब इंदौर के पीतमपुर में खत्म किया जाएगा। जैसे ही ये खबर सामने आई और जो पीड़ित लोग हैं, परिजनों से हमने बातचीत की तो उनके जख्म हरे हो गए।
देखिए, दो, दो दिसंबर साल उन्नीस सौ चौरासी, आज से ठीक तकरीबन 40 साल पहले का वक्त, जब राजधानी भोपाल के यूनियन कार्बाइड से एक जहरीली गैस का रिसाव होता है। ये एमआईसी गैस है। इसके रिसाव होने से तत्काली तत्काल 2500 से 2600 के आसपास जो निर्दोष लोग थे उनकी जान चली गई और हजारों की तादाद में लोग आज भी अपंगता का शिकार हैं। कई पीढ़ियां दंश भुगत रही हैं। अलग अलग रिपोर्ट्स बताती हैं कि तकरीबन 15,000 के आसपास लोगों की इस गैस त्रासदी के चलते मौत हुई है। अब लेकिन जहां पर यह जहर रखा हुआ है यूनियन कार्बाइड, उसकी सुरक्षा में खुलेआम सेंध है। जहर तक लोग पहुंच रहे हैं, बच्चे रील्स बना रहे हैं और कभी भी फिर से 40 साल पुराना हादसा हो सकता है। सुरक्षा प्रमुख गेट पर आप देखेंगे तो इतनी चाक चौबंद कहने को है कि अंदर नहीं जाने दिया जाता, बाकायदा लिखित परमिशन मांगी जाती है। लेकिन आजू बाजू आप देखेंगे तो जिसने तकरीबन एक रिकॉर्ड कहता है 5000 लोगों की जान गई है यूनियन कार्बाइड में गैस रिसाव मामले से, दूसरी रिपोर्ट कहती है कि 10,000 के आसपास और तीसरी रिपोर्ट कहती है कि 15,000 लोगों की इस गैस त्रासदी के चलते मौत हुई है।
हम्म। जी।
अब जहां पर जहर रखा हुआ है, देखिए एक आंकड़ा बताता है कि तीन सौ सैंतीस मैट्रिक टन जहर है, लेकिन अंदर दबा हुआ जो जहर है और पूरी फैक्ट्री में यदि देखा जाए तो 32 एकड़ में लगभग ये फैक्ट्री जो यूनियन कार्बाइड है वो फैली हुई है।
हम्म।
इसमें तकरीबन कई देखिए सैकड़ों मैट्रिक टन जो है वो जहर पड़ा हुआ है। आसपास के जो तालाब हैं वो जहरीले हो गए।
जी।
लोग यदि वहां जेट या पंप लगवाते हैं तो जहरनुमा पानी आता है।
हम्म।
आसपास की बस्तियों में महिलाओं को बांझपन और लोगों को अलग अलग अपंगता के यानी गैस त्रासदी के साइड इफेक्ट सामने आ रहे हैं।
जी।
अब जहर तक आसानी से पहुंच रहे हैं। सुरक्षा में सुरक्षा में खुलेआम सेंध है, प्रशासन सो रहा है।
जी।
फिर से 40 साल पुरानी कोई फिर से गैस त्रासदी जैसी घटना घटित हो सकती है।
और प्रमोद, ये बताइएगा कि अगर गैस का यहां पर इसका खात्मा करने की कोशिश जब की जा रही है तो क्या इससे पहले की जो रिसर्च है वो करी गई है कि आखिरकार अगर इसका निपटान किया जाता है तो और जो लोग हैं उनको किसी तरह की परेशानी ना हो, क्योंकि इससे पहले जिन्होंने दंश झेला आज तक उन्हें एक पाई नहीं मिली, और अब अगर इस गैस को खात्मा इसका किया जाता है तो क्या उससे पहले तमाम तरह की जो तकनीकियां होती हैं, क्या रिसर्च होती है, उसको किया गया है?
देखिए सवाल ये भी है, देखिए एक बात समझना बहुत जरूरी है कि ये जो 126 करोड़ रुपए हैं, ये कोई डाउ केमिकल यानी जो यूनियन कार्बाइड की पेरेंट्स कंपनी है वो नहीं दे रही है।
हम्म। हम्म।
उसने तो कह दिया है कि वो देश की यानी इंडिया की अदालतों के अंडर में नहीं आते हैं, ये कहकर उनने पल्ला झाड़ लिया।
हम्म।
अब आम जनता के देखिए मेहनत पसीने की कमाई से इकट्ठा किया हुआ टैक्स वो अब ये कचरा निष्पादन में 126 करोड़ रुपए खर्च होंगे।
जी।
मुझे उस समय की वो घटना याद आ रही है।
जब इस कचरे को खत्म किया जा रहा था तो उस दौरान जो तत्कालीन मिनिस्टर थे जयंत मलिया समेत बाकी, उन्होंने पत्र लिखा था और कहा था कि यशवंत सागर इंदौर पीतमपुर का खत्म हो सकता है यदि वहां से गैस लीक हो गई तो, और बाकायदा पत्र लिखा था।
हम्म।
उसके बाद इस जहर के निष्पादन की प्रक्रिया में रोक लग गई थी। उस समय केंद्र में मनमोहन की सरकार थी।
हम्म।
अब जब फिर से इस जहर को खत्म करने की ये प्रोसेस शुरू हो रही है और जो रामको कंपनी है वो इंदौर के पीतमपुर में इसका निष्पादन करेगी। तकरीबन तीन सौ सैंतीस मैट्रिक टन जहर जो यूनियन कार्बाइड भोपाल से ढाई सौ किलोमीटर दूर धार ले जाया जाएगा। तो आप समझ लीजिए रिस्क कितने बड़े पैमाने पर। यहां से ले जाते वक्त यदि रिस्क वो लीक हो गई तो आसपास के लोगों से जब मैंने बातचीत की तो देखिए उनके दर्द चालीस साल पुराने हरे हो गए।
हम्म।
वो कहने लगे कि एक तो सुरक्षा में सेंध है, बच्चे पहुंच जाते हैं, रील बना रहे हैं, कभी भी फिर से कोई हादसा ना हो जाए और जब यहाँ से इस जहर को ले जाया जाएगा तो फिर हादसा ना हो जाए।
जी।
इंदौर की सुरक्षा पर भी उन्होंने खतरा वाले संकेत उठाए और कहा कि जैसे भोपाल में हादसा हुआ ऐसा वहां ना हो जाए।
जी।
तो कुल मिलाकर अलग-अलग आशंकाएं जाहिर की जा रही हैं।
हम्म।
अलग-अलग जो लोग हैं वो सवाल खड़े कर रहे हैं। सवाल इस बात का है कि जो करता धरता है, जिन्होंने एंडरसन को भगाया, वो भले ही इस दुनिया से चले गए हों, लेकिन भोपाली आज तक इस दंश को भुगत रहे हैं।
जी। जी।
देखिए उनकी भरपाई कभी नहीं हो सकती। जो देखिए यूनियन कार्बाइड में चार, चा, चालीस साल पहले गैस रिसाव के चलते इस दुनिया से चले गए, वो बेगुनाह लोग मर गए, जिनके अपने चले गए, जिनके घरों के दीपक बुझ गए, उनको कितना भी आप आर्थिक मुआवजा दे दीजिए उनकी भरपाई नहीं होने वाली है।
जी। हम्म।
लोग अब तक दरकार मान रहे। सकीला भी की वो आंसू देखिए, उनकी बातचीत देखिए, वो कहती हैं कि हम गैस हॉस्पिटल जाते हैं तो लोग मुंह बंद कर लेते हैं, ठीक से बातचीत नहीं करते। मेरा सुहाग उजड़ गया और अब डर लगता है कि फिर से गैस रिसाव ना हो जाए।
जी।
यूनियन कार्बाइड के आसपास यदि आप देखेंगे तो जहरीला पानी आता है, महिलाओं को बांझपन हो गए, लोगों को गैस प्रॉब्लम है, लोगों को बीपी लो जैसी शिकायतें हैं, कई पीढ़ियां अपंग हो गई हैं।
हम्म।
और आसपास जो यूनियन कार्बाइड का निकलने वाला जहर के लिए तालाब बनाए गए थे, उन तालाबों में जहर अभी भी है। और हैरत की बात तो यह है कि यूनियन कार्बाइड का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको लोग तोड़ तोड़ कर ले जा रहे हैं, चोरियां कर रहे हैं।
जी।
आसपास की बाउंड्री वाल तोड़ ली गई है। जो सुरक्षा एजेंसियां हैं जिनसे हमने बातचीत की, उन्होंने स्वीकारा कि हाँ खामी है, लेकिन वो हाथ पे हाथ धरे बैठे हैं, फिर से चालीस साल पुरानी घटना का इंतजार कर रहे होंगे।
हम्म।
तो कुल मिलाकर प्रशासन एक और घटना का इंतजार कर रहा है।
बिल्कुल, और 40 साल पुरानी घटना एक बार फिर से ना हो इसको लेकर के कहीं ना कहीं गंभीर कदम उठाने की जरूरत बन जाती है।
बॉस।
और 126 करोड़ रुपए एक भारी भरकम रकम वो इसके निष्पादन के लिए इस्तेमाल हो रही है। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी पहुंचाने के लिए प्रमोद। और फिलहाल के लिए इस खास पेशकश में इतना ही। आप देखते रहे Zee Madhya Pradesh Chhattisgarh.